आज मुझे आप सबको बताते हुशी हो रही है अपने मिगम को अगले स्वच्छता निशन की ओर नेज़ना है इसके अधिश्च्छी से जहां अभी हम योगों ने जोर की जोर क्यांटेंग को संभलता पुर्वत आगे बढ़ाया वहीं अब इसके आगे कनेक्शन के बार सेग्रिगेशन और प्रोसेशिंग को लेकर नगर विकास अवास नहाद और एवम पत्ना नगर निगम में पुरी 375 टीमें निकाली जारी है जो सेग्रिगेशन पर इस विश्चे को जन भागिदारी बनाएगी और आम लोगों को कच्रा कैसे सेग्रिगेट किया जाए इसकी जानकारी भी देगी इन 375 टीम का पूरा एक ट्रेनिंग वार्ट्शोप तीम दिन का आयोजित किया जाएगा न इस तारी को महामहिम राजिपाल महदे के द्वारा पटना टोटल सेग्रिगेशन को लेकर पूरा ड्राइब स्थू किया जाएगा जिसमें हमारे स्वक्षता अंबेश्डर जो हर फोरम के लोग को हम लोग बनाएंगे और पटना की आम लोग पटना के सहरवासी मेरा सहर मे जवाब देही के विशे को लेकर एक स्वक्षता अंबेश्डर बनकर पूरे इस कैंपेंग को आगे बनाएंगे और हर घर घर तक कैसे कच्छा का सेग्रिगेशन हो कलेक्षन को सुरुआत हुई अब सेग्रिगेशन कैसे हो कैसे सूखा पूरा और गीला पूरा दोनों को हर घर का हाउसवोर्ड अपना अलग-अलग कर नगर निगम को सुपूर्ट करें और निगर निगम के बाद इसके साथ साथ उसके प्रोसेसिंग को आगे बनाएंगे नगर विकास की बाद इस पर भी केजी से काम कर रहा है और बहुत जल्ब पतना निगर निगम का अपना बनाया है और इसमें और भी कई संसानों को जोडने की योजना है जैसे कि हम लोग सारे प्राइबेट स्कूल से बात कर रहे हैं कि हर स्कूल में यह कैंपेंग जाए सरकारी स्कूल जो भी हमारे पिंसपल से उनको इस पाटिसपेशन में जोड़ेगा यहां चेमबर ऑफ जितने होटल्स, होस्पीटल्स और रेश्ट्वेंट्स उनके लोगों के साथ भी हम मिटिंस करेंगे एंज्यू एवं क्लब्स जो होते हैं रोट्री लाइन्स और अदर क्लब्स जो है पत्ता में जो इनर्वीज क्लब हो इस पताए कि जितनी स्वें से भी संस्ताय है उनको सबसे बरी बात है कि नगर नीगर में जिस प्रकार से इस पूरे ड्राइब को सुरवात करने के लिए एक पूरा रोड मैप बनाया और हम लोगों मिलकर उसमें जन भागिदारी कैसे हो हम भी पटनावाशी है तो मेरा सहर मेरी जवाब नहीं कैसे है इस त्वक्षता मिशन क लिए बनाया के लिए उसमें जन भाईदारी के लिए हम लोगों ने विभिन संस्तानों को जोडने का काम करूप किया और पटना कि हर संस्थानों को बेगति को हर घर जोड़ना है इस केमपेंग का पहला मकसद होगा आप सभी कर द्यान में होगा करीब सो लन्हां सो कि तॉ अब उसके segregation को लेकर जब तक हर घर नहीं जागरूत होगा तब तक हम यह mission को सफल नहीं कर पाएगे और जैसा पहले भी आप सब कोई सुने होंगो कि हर सहर के जब वहां के नागरिक चाहे वो इंदोर हो चाहे कोई भी बड़ा सहर कि मुझे अपने सहर को सुंदर होता है और हम लोगों तो देखा कि पट्णा के लोग जब छट के समय में सौच रहे तो चार दिन तो पूरा पट्णा अपने आपने स्वच हो जाता है नीगम का काम कम होता है आम जन्भागीदारी बड़ी हो जाती है तो हम चाहते हैं कि महा पॉल्व जब छट आए उसकी पहले जंता हर दिन छट के रूप में अपने जहर को सच कैसे रखती है इस कैंपेंग को इसमें हम लों सुबात कर रहे हैं पूरे दो महीने इस कैंपेंग को हम लोग चलाएंगे और फिर किती तहे करकर इस पूरे कैंपेंग को तमाप करेंगे दब तक जनता को एक घर को जोडने की योजना पड़नों काम करेंगे सर पाटली पुत्रा में कच्रा डंपिंग यार्ड